नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ते हैं, वो हमारे पास क्या है, domains of trigonometric functions and fundamental identities. जैसे कि हमें पता है साइन थीटा जो है वो क्या है, साइन थीटा की अगर डोमेन की बात करें तो वो हमारे पास क्या है, थीटा की ऑल वैल्यूज़ के लिए साइन थीटा जो है वो क्या होता है, डिफाइंड होता है। यानी कि कोई भी उसकी ऐसी कोई वैल्यू नहीं है थीटा के लिए जहाँ पे वो आंसर जो है हमारे पास इन्फिनिटी दे दे या हमारे पास डिफाइंड ना हो। तो साइन थीटा की जो डोमेन है वो हम कहेंगे वो थीटा बिलोंग्स टू are. इसी तरह कॉस थीटा जो है वो भी क्या है, सारी रियल वैल्यूज़ के लिए डिफाइंड है, तो हम थीटा को लिख सकते हैं theta belongs to R which is the domain of cosine theta. इसी तरह अगर हम कॉसेकेंट थीटा की बात करें तो कॉसेकेंट थीटा हमारे पास क्या होता है, वन ओवर साइन थीटा। तो अब हमारे पास साइन थीटा क्या आ गया है डिनोमिनेटर में। तो अब हमने क्या करना है, साइन थीटा की उन वैल्यूज़ को देखना है जहाँ पर साइन थीटा अनडिफाइंड आ जाए। तो जहाँ पे साइन थीटा अनडिफाइंड होगा वहाँ पर हम वहाँ उस डोमेन में से वो वैल्यूज़ निकाल देंगे और वो जो वैल्यूज़ बाकी बच जाएंगी वो हमारे पास क्या होगी, कॉसेकेंट थीटा की डोमेन आ जाएगी। अगर हम साइन थीटा की बात करें तो वो हमारे पास अनडिफाइंड कहाँ पर होता है, एन पाई के मल्टीपल्स में, where n belongs to the integers. तो हम यहाँ क्या करेंगे, कॉसेकेंट थीटा की डोमेन में से एन पाई को निकाल देंगे। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर लिखी हुई देख सकते हैं, कॉसेकेंट थीटा की domain theta is not equal to n pi. अब हम बात करते हैं सीकेंट थीटा की डोमेन की। तो सीकेंट थीटा हमारे पास किसके इक्वल होता है, वन ओवर कॉस थीटा। अब हमारे पास क्या आ रहा है डिनोमिनेटर में, कॉस थीटा। तो अब हमने उन वैल्यूज़ को देखना है जहां पर हमारे पास कॉस थीटा अनडिफाइंड हो रहा है। अगर हम कॉस थीटा की बात करें तो कॉस थीटा हमारे पास अनडिफाइंड कहाँ होता है, पाई बाय टू और उसके मल्टीपल पे, क्योंकि कॉस 90 कॉस पाई बाय टू जो है हमारे पास क्या आता है, ज़ीरो आता है। तो हम क्या करेंगे, थीटा में से इन वैल्यूज़ को निकाल देंगे। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे भी लिखी हुई देख सकते हैं, सीकेंट थीटा की डोमेन क्या है, उसमें से हमने क्या किया है, पाई बाय टू के मल्टीपल्स को निकाल दिया है, जिसका जनरल फार्मूला हमने लिखा हुआ है theta is not equal to two n plus one divided by two pi where n belongs to the integer. अब नेक्स्ट हमने देखनी है टेन थीटा की डोमेन। टेन थीटा की डोमेन हमारे पास क्या होगी, टेन थीटा को पहले हम डिफाइन कर लेते हैं, वो किसके बराबर होता है, sine theta over cos theta. तो क्योंकि अब हमारे पास दोबारा डिनोमिनेटर में क्या आ रहा है, कॉस थीटा, तो हमारे पास टेन थीटा की वही डोमेन होगी जो सीकेंट थीटा फंक्शन की थी, जो अभी हमने डिस्कस की। यानी हम थीटा में थीटा की उन वैल्यूज़ को निकाल देंगे जहां पर कॉस थीटा अनडिफाइंड हो रहा है, और वो कौन सा होता है, पाई बाय टू के मल्टीपल्स पे। जैसे कि आप टेन थीटा की डोमेन अपनी स्क्रीन पे भी लिखी हुई देख सकते हैं। इसी तरह कॉट थीटा की डोमेन हमारे पास क्या आ जाएगी, वो वाली वैल्यूज जहाँ पे साइन थीटा हमारे पास क्या हो रहा है, अनडिफाइंड हो रहा है, और वो कौन से मल्टीपल्स होते हैं, एन पाई, यानी theta is not equal to n pi. इन सारी डोमेन्स को आप अपनी स्क्रीन पे भी लिखा हुआ देख सकते हैं। इन डोमेन्स को यूज़ करते हुए आगे हम क्या करेंगे, कुछ आइडेंटिटीज प्रूव करेंगे। हमने क्या करना है, Exercise 9.4 का आगाज़ करते हैं। तो हम देखते हैं हमारे पास क्या है, पहला क्वेश्चन, Prove the following identities and state the domain of theta in each case. तो हम क्या करते हैं, पहले हमारे पास क्या है, हम लेफ्ट साइड ले लेते हैं। मैंने लेफ्ट साइड ले ली, tan थीटा की वैल्यू मैं प्लग कर देती हूँ, क्या होती है sine theta over cos theta. यहाँ से क्या करते हैं, एलसीएम ले लेते हैं, तो ये क्या आ जाएगा cos square theta plus sine square theta. मेरे पास ये क्या है, फर्स्ट जो आ गया वो क्या है, sine square theta plus cos square theta is equal to क्या होता है वन, तो मैंने ये प्लग कर दिया। वन ओवर कॉस थीटा मेरे पास किसके बराबर होता है, सीकेंट थीटा, तो वो किसके इक्वल आ जाएगा, हमारे पास क्या है, राइट साइड। अच्छा, अब हमारे पास सीकेंट थीटा आ गया है, तो सीकेंट थीटा की डोमेन हम लिख लेते हैं, वो क्या होती है, theta is not equal to two n plus one by two, यानी जो हमारे पास जहाँ पे कॉस थीटा अनडिफाइंड हो रहा है, तो हमने ये डोमेन लिख ली। होप सो बच्चों आपको ये वाला क्वेश्चन समझ आया होगा। Thank you.